सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ 2020 के आठ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स जो आपको मिलते हैं साढ़े आठ हज़ार के बजट में। तो इस वीडियो में मैं इन सब मोबाइल्स के अंदर कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन सब में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको सब में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं साढ़े आठ हज़ार के आसपास। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले redmi की तरफ से आने वाले redmi के नाइन ए के बारे में। दोस्तों ये मोबाइल आपको मिल जाएगा 6800 में। इसमें आपको दी गई है दो जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। दोस्तों इसके अंदर आपको जो कुछ बड़ी खूबियाँ मिलती हैं उनमें सबसे पहले इसकी डिस्प्ले है, साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है नॉच वाली। इसके अंदर आपको I P S H D plus display मिल जाती है, तो डिस्प्ले का साइज़ भी क्वालिटी भी आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। ब्राइटनेस कलर्स दोनों अच्छे हैं। तो इसकी पहली खूबी इसकी अच्छी डिस्प्ले है। डिज़ाइन इसके अंदर आपको सिंपल ही मिलता है, प्लास्टिक के टाइप का, हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है, तो स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं इसके बैक पैनल पे। लेकिन इसकी दूसरी बड़ी खूबी है इसका कैमरा। पीछे की तरफ इसमें आपको एक कैमरा दिया गया है तेरह मेगापिक्सल का, फ्रंट है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको बढ़िया मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको नहीं दिया गया, आप इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। साइडों से डिज़ाइन कुछ इस तरीके से है। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको नहीं मिलता। बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की, जो कि इसकी तीसरी बड़ी खूबी है। एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। लेकिन दोस्तों ये मोबाइल नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही है। इसके अंदर आपको मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर दिया गया है, तो हैवी यूज़ के अंदर इसमें आपको दिक्कत होगी। देखिए अगर आपका बजट 6800 तक का ही है, आप उससे ऊपर नहीं बढ़ सकते, तो ये मोबाइल redmi का नाइन आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा तीन चीज़ों को लेकर। एक तो कैमरा अच्छा है, दूसरा डिस्प्ले बढ़िया है, तीसरा बैटरी अच्छी दी गई है। डिज़ाइन वैसे इसमें आपको नॉर्मल ही मिल जाता है, आप कवर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। ये मोबाइल नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है। बाकी दोस्तों कमी मुझे इसमें सबसे बड़ी यही लगी, फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया। अगर आपको इसकी ये तीन खूबियाँ पसंद आई, आपका बजट कम है, तो अड़सठ सौ में ये मोबाइल आप खरीद सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Realme का सी इलेवन। ये आपको मिल जाएगा साढ़े सात हज़ार में, सात सौ महंगा है ये। इसके अंदर भी आपको दी गई है दो जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। दोस्तों इसकी भी कीमत काफ़ी कम है, तो लगभग खूबी इसके अंदर भी आपको वैसे ही मिल जाती हैं redmi के नाइन ए की तरह। पहली बड़ी खूबी है इसकी डिस्प्ले, साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है। अगर आपको Realme पे ही भरोसा है, बजट कम है, तो ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। दूसरी बड़ी खूबी है इसका डिज़ाइन, लुक वाइज डिज़ाइन इसका आपको बहुत ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। दोस्तों ये मोबाइल आपको ग्रे कलर में भी मिलता है, जिसमें मैंने कई वीडियोस अपलोड करी हैं चैनल में, आप इसका ग्रे कलर भी देख सकते हैं, कुछ इस तरीके का लगता है। बाकी दोस्तों डिज़ाइन जो है इस मोबाइल का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। कमी इसके अंदर भी वही है, फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया। पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल।
का, फ्रंट है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरा इसके अंदर आपको नॉर्मल ही दिया गया है। तीसरी बड़ी खूबी है इसकी बैटरी। बैटरी मिलती है इसके अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको आराम से मिल जाता है। नाइन ए की तरह ये मोबाइल भी बहुत अच्छा है बैटरी को लेकर। प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव। तो ये मोबाइल भी दोस्तों नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही है। हैवी यूज़ के अंदर इसमें भी आपको दिक्कत होगी। तो दोस्तों जो कमी आपको नाइन ए के अंदर मिलती है वैसी ही कमी इसके अंदर भी है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको नहीं दिया गया। प्रोसेसर नॉर्मल ही मिलता है क्योंकि कीमत ही काफ़ी कम है। कैमरा इसके अंदर आपको एवरेज दिया गया है, लेकिन तीन चीज़ें इसकी बहुत बढ़िया हैं। डिज़ाइन बिल्कुल बेस्ट है इसका, डिस्प्ले अच्छी है और तीसरा बैटरी बढ़िया दी गई है। तो अगर आपको ये तीन खूबी अच्छी चाहिए, आपको Realme पे भरोसा है, बजट आपका साढ़े सात हज़ार तक का ही है, तो आप ये Realme C इलेवन ले सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Poco की तरफ से Poco सी थ्री। दोस्तों ये मोबाइल आपको मिल जाएगा साढ़े सात हज़ार में। इसके अंदर आपको पहला फ़र्क ये मिलता है, इसके अंदर आपको दी गई है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो स्टोरेज इसके अंदर आपको वैसे ही मिल जाती है बाकी दोनों मोबाइल्स की तरह, लेकिन एक जी बी रैम ज़्यादा दी गई है। डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिलती है साढ़े छः इंच की बाकी दोनों मोबाइल्स की तरह, और डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको थोड़ी सी और ज़्यादा अच्छी दी गई है सी इलेवन से भी, redmi के नाइन ए से भी। तो पहली अच्छी खूबी है इसकी रैम और स्टोरेज, दूसरे डिस्प्ले बढ़िया है, तीसरी खूबी है इसका कैमरा। पीछे की तरफ इसमें आपको तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। डिज़ाइन मुझे थोड़ा सिंपल ही लगा इसका नाइन ए की तरह। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर भी आपको नहीं दिया गया, ये कमी तो तीनों ही मोबाइल्स में है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट इसके अंदर भी आपको नहीं दिया गया। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन। दोस्तों चौथी खूबी इसके अंदर आपको दी गई है इसकी बैटरी पाँच हज़ार एम एच की। तो एक दिन का बैटरी बैकअप इसके अंदर भी आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। प्रोसेसर इसके अंदर भी आपको वही दिया गया है Realme C इलेवन की तरह, मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव। तो हैवी यूज़ के हिसाब से ये मोबाइल भी नहीं है। नॉर्मल यूज़ के अंदर आपको redmi के nine A, Realme C eleven, Poco C three में किसी में भी कमी नहीं आने वाली। हैवी यूज़ के अंदर तीनों में ही आपको दिक्कत होगी। बाकी दोस्तों ये चार खूबी इसके अंदर बहुत बढ़िया हैं। एक तो कैमरा अच्छा है, दूसरा डिस्प्ले बढ़िया है, तीसरा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी मिल जाती है, और चौथा बैटरी अच्छी दी गई है। देखा जाए तो इसके अंदर आपको खूबियाँ ज़्यादा दी गई हैं सी इलेवन नाइन ए से। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Samsung की तरफ से। Samsung का एम जीरो वन ये आपको मिल जाएगा साढ़े सात हज़ार में। इसके अंदर आपको पहली खूबी अच्छी ये मिलती है, इसका यूज़र इंटरफेस काफ़ी बढ़िया है। अंदर से चलाने में ये मोबाइल सबसे ज़्यादा बढ़िया लगता है इन सारे मोबाइल्स के अंदर। इसका यूज़र इंटरफेस बहुत अच्छा है, Samsung का वन you आई दिया गया है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 5.7 इंचज़ का, साढ़े पाँच इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है। तो दोस्तों ये मोबाइल काफ़ी कॉम्पैक्ट है, एक हाथ से चलाने में आपको दिक्कत नहीं होती। तो ये काफ़ी कॉम्पैक्ट मोबाइल है और इसके अंदर आपको दी गई है साढ़े सात हज़ार में तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो Poco सी थ्री की तरह इसके अंदर भी आपको रैम और स्टोरेज काफ़ी अच्छी दी गई है, काफ़ी कम कीमत के अंदर।
डिज़ाइन तो इसका सिंपल ही है। पीछे की तरफ दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलती है। बाकी दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स दिए गए हैं। नीचे की तरफ charging port, mic, speaker back panel पे दिया गया है। बैटरी इसके अंदर आपको नॉर्मल मिलती है चार हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप मिल जाता है। प्रोसेसर इसके अंदर भी आपको नॉर्मल ही दिया गया है, स्नैपड्रैगन फोर थर्टी नाइन। तो हैवी यूज़ के अंदर इसमें भी आपको दिक्कत होगी। ये मोबाइल भी नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है। जैसा आप व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करते हैं तो आपको दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर आपका हैवी यूज़ है, आपको गेम वगैरह खेलने हैं, बहुत सारी ऐप्स इंस्टॉल करनी है एक साथ, तो इनके अंदर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं Samsung के अंदर। बाकी दोस्तों एक चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छी है, इसकी बिल्ड क्वालिटी भी आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। अगर आपको Samsung पे ही भरोसा है, बजट आपका कम है, तो चार चीज़ों में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है। एक तो इसके अंदर आपको Samsung का भरोसा मिल जाता है, सस्ता Samsung का मोबाइल मिल जाता है आपको ये। दूसरा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस काफ़ी बढ़िया दिया गया है। तीसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले अच्छी दी गई है। और चौथा इसके अंदर आपको रैम और स्टोरेज अच्छी मिल जाती है। प्रोसेसर को लेकर, बैटरी को लेकर ये मोबाइल मुझे नॉर्मल लगा। कमी इसके अंदर भी वही है, फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको नहीं दिया गया। एक और अच्छी चीज़ ये भी है दोस्तों, अगर आप इसको केयर से यूज़ करते हैं ध्यान से, तो चार पाँच साल तक Samsung के यूजुअली मोबाइल्स चल जाते हैं। अगर आप ध्यान से यूज़ करते हैं तो ये चीज़ इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है OPPO की तरफ से, OPPO का ए इलेवन के। ये आपको मिल जाएगा साढ़े आठ हज़ार में। इसके अंदर आपको साढ़े आठ हज़ार में दी गई है दो जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो स्टोरेज तो सही मिल जाती है, लेकिन रैम मुझे इसकी कम लगी। इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है सवा छः इंच के आसपास, लेकिन दोस्तों डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। कलर्स और ब्राइटनेस आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं इसके अंदर। तो डिस्प्ले इसकी पहली बड़ी खूबी है। साइज़ भी अच्छा है, सवा छः इंच के आसपास, six point two two inches की डिस्प्ले है। डिज़ाइन भी बढ़िया है नॉच वाला, और कलर्स ब्राइटनेस भी अच्छे दिए गए हैं। दूसरी अच्छी खूबी मिलती है इसका डिज़ाइन। आप देख सकते हैं ब्लू कलर में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया लग रहा है। कुछ इस तरीके से एस शेप में डिज़ाइन मिलता है आपको। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है, जो कि इसकी तीसरी अच्छी खूबी है। बाकी इससे पहले जितने भी देखे उनमें तो आपको नहीं मिलता फिंगरप्रिंट स्कैनर, इसके अंदर आपको दिया गया है। पीछे दो कैमरे मिलते हैं, तेरह प्लस दो, फ्रंट कैमरा है पाँच मेगापिक्सल का। कैमरा इसके अंदर आपको नॉर्मल ही मिलता है। कैमरा मुझे सबसे ज़्यादा अच्छा लगा Poco सी थ्री और redmi नाइन ए का। नीचे की तरफ इसमें आपको टाइप सी पोर्ट नहीं दिया गया, जो कि होना चाहिए था क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा है साढ़े आठ हज़ार। बैटरी इसके अंदर आपको मिल जाती है चार हज़ार दो सौ तीस एम एच की और प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक का पी थर्टी फाइव। तो दोस्तों ये मोबाइल भी नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है और बैटरी बैकअप इसके अंदर भी आपको एक दिन का आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल नॉर्मल है, ज़्यादा बढ़िया है वैसे Realme का C eleven, Poco C three, Redmi nine है, कीमत भी उनकी कम है एक हज़ार और बैटरी उसके अंदर आपको तीनों के अंदर ज़्यादा अच्छी दी गई है इससे। तो अगर आपको OPPO पे ही भरोसा है, आपका बजट साढ़े आठ हज़ार तक का है, तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं इन तीन खूबियों के लिए। एक तो बहुत अच्छा डिज़ाइन, दूसरा अच्छी डिस्प्ले और तीसरा फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है। प्रोसेसर को लेकर, बैटरी को लेकर, इसी के साथ कैमरे को लेकर ये मोबाइल मुझे एवरेज ही लगा। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है Infinix की तरफ से, Infinix का स्मार्ट फोर प्लस। ये आपको मिल जाएगा आठ हज़ार में। इसके अंदर आपको दी गई है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। दोस्तों डिस्प्ले इसके अंदर आपको काफ़ी बड़ी मिल जाती है।
ये इसकी पहली बहुत अच्छी खूबी है। अगर आपको बड़ी डिस्प्ले के मोबाइल पसंद हैं, आपको Infinix पे भरोसा है, तो ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। डिस्प्ले साइज़ इसके अंदर आपको मिल जाता है सात इंच के आसपास। काफ़ी बड़े साइज़ में डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको। क्वालिटी भी अच्छी मिल जाती है, कलर्स ब्राइटनेस भी सही है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी बड़ा दिया गया है। डिज़ाइन इसके अंदर आपको मिल जाता है काफ़ी अच्छा, ग्लॉसी डिज़ाइन दिया गया है। लाइट की रिफ्लेक्शन काफ़ी अच्छी मिल जाती है इसके बैक पैनल पे। और दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर भी इसके अंदर आपको दिया गया है। ये खूब इसके अंदर आपको मिल जाती है। कैमरे को लेकर मुझे ये मोबाइल नॉर्मल ही लगा। पीछे दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा ए आई लेंस है और फ्रंट कैमरे इसका आपको मिलता है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही दी गई है। इस मोबाइल के अंदर आपको तीन खूबियाँ ये बहुत अच्छी दी गई हैं। डिस्प्ले का साइज़ बढ़िया है क्वालिटी के साथ, फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है और तीसरा डिज़ाइन अच्छा है। चौथी खूबी इसके अंदर आपको दी गई है इसकी बैटरी। बैटरी मिलती है इसके अंदर आपको छः हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप तो आपको आराम से मिल जाएगा और एक दिन से ज़्यादा ही मिलता है इसके अंदर आपको। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है, लेकिन प्रोसेसर को लेकर इसमें भी कमी है। मीडियाटेक का ए ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर दिया गया है, तो हैवी यूज़ के अंदर इसमें भी आपको दिक्कत होगी। ये मोबाइल भी नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही है। अभी तक हमने जितने भी स्मार्टफोन्स देखे सबके अंदर आपको एवरेज ही प्रोसेसर दिए गए हैं। तो दोस्तों चार खूबियाँ अगर आपको पसंद आई इसकी, आपको Infinix पे भरोसा है, आपका बजट आठ हज़ार तक का है, तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। Infinix का स्मार्ट फोर प्लस, जिसमें चार खूबियाँ बहुत बढ़िया हैं, डिज़ाइन अच्छा है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छे साइज़ की है और बैटरी बहुत अच्छी दी गई है। कैमरे को लेकर और प्रोसेसर में ये मोबाइल मुझे एवरेज ही लगा। चलिए बढ़ते हैं अगले मोबाइल की तरफ, जो कि है माइक्रोमैक्स की तरफ से। अब दोस्तों अगर आपको इंडियन मोबाइल चाहिए, आपको इंडिया का मोबाइल लेना है, तो दोस्तों ये मोबाइल आप खरीद सकते हैं माइक्रोमैक्स का वन बी। इसकी कीमत है आठ हज़ार। इसमें पहली अच्छी खूबी दी गई है इसका यूज़र इंटरफेस। इसके अंदर आपको काफ़ी क्लीन यूआई मिल जाता है स्टॉक एंड्रॉइड, तो एंड्रॉइड के अपडेट्स भी आपको इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे और इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस देखने को नहीं मिलती, एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलते, जो कि इसकी काफ़ी बड़ी खूबी है। दूसरी अच्छी खूबी दी गई है इसकी डिस्प्ले, साढ़े छः इंच की डिस्प्ले मिल जाती है, कलर्स ब्राइटनेस डिस्प्ले के काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। तीसरी बड़ी खूबी है इसकी रैम और स्टोरेज। इसके अंदर आपको आठ हज़ार में दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज, तो रैम और स्टोरेज भी आपको काफ़ी अच्छी दी गई है। बाकी सारे मोबाइल्स में आपको इसके अंदर ही सबसे ज़्यादा अच्छी रैम और स्टोरेज मिलती है। डिज़ाइन इसका आप देख सकते हैं, प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है। डिज़ाइन मुझे इसका नॉर्मल ही लगा, लेकिन दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको मिल जाता है। पीछे दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का, फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस मुझे रेट के हिसाब से इसके अंदर नॉर्मल ही लगी। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे मिलती है इस तरफ, एक एक्स्ट्रा बटन भी दिया गया है जिससे आप अपना गूगल असिस्टेंट एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की, एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है और सिर्फ इसी मोबाइल के अंदर आपको टाइप सी पोर्ट भी दिया गया है। प्रोसेसर इसके अंदर भी आपको एवरेज ही दिया गया है मीडियाटेक का जी थर्टी फाइव, तो हैवी यूज़ के अंदर इसमें भी आपको दिक्कत होगी। ये मोबाइल भी नॉर्मल यूज़ के हिसाब से है। तो दोस्तों देखा जाए तो इसके अंदर आपको प्रोसेसर तो एवरेज दिया गया है, डिज़ाइन मुझे इसका नॉर्मल लगा, लेकिन पाँच खूबियाँ है इसके अंदर।
अगर आपको ये पांच खूबियाँ चाहिए तो आप ये मोबाइल खरीद सकते हैं माइक्रोमैक्स का वन बी। एक तो इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, दूसरा रैम और स्टोरेज काफ़ी अच्छी है, तीसरा डिस्प्ले बढ़िया मिल जाती है, चौथा बैटरी अच्छी दी गई है और पांचवा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस काफ़ी बढ़िया दिया गया है। और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये मोबाइल इंडिया का है तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं अगर आपको इंडियन मोबाइल लेना है काफ़ी ज़्यादा खूबियों के साथ। चलिए बढ़ते हैं आखिरी मोबाइल की तरफ, जो कि है Realme की तरफ से Realme का नार्जो ट्वेंटी ए। ये आपको मिल जाएगा साढ़े आठ हज़ार में। इसके अंदर आपको दी गई है तीन जी बी रैम, बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको क्वालिटी वाइज कुछ खूबियाँ बहुत ही ज़्यादा अच्छी दी गई हैं इन सारे मोबाइल्स के कंपैरिजन में। इसके अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है साढ़े छः इंच की, कलर्स और ब्राइटनेस डिस्प्ले के काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, ब्राइटनेस आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाती है तो डिस्प्ले इसकी काफ़ी बढ़िया है। दूसरी अच्छी खूबी मिलती है इसका डिज़ाइन, आप देख सकते हैं इसका डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। कुछ इस तरीके से वी शेप में लाइनिंग्स दी गई हैं, कलर भी काफ़ी अच्छा है ग्रे टाइप का, और इसी के साथ क्वालिटी भी अच्छी दी गई है डिज़ाइन की। हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर आपको दिया गया है। पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है बारह मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के, फ्रंट है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको नॉर्मल मिलती है। दोस्तों एक चीज़ का आप ख्याल रखिएगा, इन सारे मोबाइल्स में आपको सिम की ट्रे जो दी गई है वो ऐसी मिलती है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये सभी मोबाइल्स में खूबियाँ हैं। इसके अलावा दोस्तों बैटरी इसके अंदर आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, बाकी सभी मोबाइल्स के अंदर आपको एवरेज ही प्रोसेसर मिलते हैं, हैवी यूज़ के अंदर आपको दिक्कत होगी, लेकिन सिर्फ इस मोबाइल के अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी अच्छा दिया गया है। रेट के हिसाब से स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव, तो हैवी यूज़ को लेकर ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है इन सभी मोबाइल्स के अंदर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट खूबी है इसके अंदर आपको दी गई है। तो दोस्तों पांच खूबी इसके अंदर बहुत बढ़िया है, डिज़ाइन बहुत अच्छा है, फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है, बैटरी अच्छी मिल जाती है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्रोसेसर काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो सबसे कम कमियां मुझे लगी इन सारे मोबाइल्स में Realme के नार्जो ट्वेंटी ए के अंदर। वैसे तो आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं इन सारे मोबाइल्स में, काफ़ी बढ़िया हैं सभी मोबाइल्स, लेकिन सबसे ज़्यादा बेस्ट लगा मुझे Realme का नार्जो ट्वेंटी ए। और दो मोबाइल्स इसके बाद पसंद आए, एक तो माइक्रोमैक्स का वन बी, फीचर्स इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं प्रोसेसर को छोड़कर। और दोस्तों अगर आपका बजट कम है तो मुझे Poco का सी थ्री काफ़ी पसंद आया। कैमरा मुझे Poco सी थ्री का काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी कम कीमत के अंदर। तो दोस्तों देखा जाए तो हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो ये तीनों मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। इन सारे मोबाइल्स के अंदर सबसे बेस्ट आपको मिल जाता है नार्जो ट्वेंटी ए। और अगर आपको किसी एक ही कंपनी पे भरोसा है, OPPO, Samsung या फिर Infinix, तो आप उनके मोबाइल्स भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी बढ़िया हैं। लेकिन ये तीन सबसे ज़्यादा बेस्ट हैं। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन सब में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इन सब में कौन सा मोबाइल खरीदना पसंद करेंगे जो 2020 के काफ़ी बढ़िया मोबाइल्स थे, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।